नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज Lal bahadur shastri की बर्थ एनिवर्सरी है। गांधी जी की और शास्त्री जी की बर्थ एनिवर्सरी एक ही दिन होती है, 2 अक्टूबर। Lal bahadur shastri का जन्म हुआ था 1904 में। आप जीएस पेपर 1 के इन टॉपिक्स के साथ आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इन सब क्वेश्चंस को हम एड्रेस करेंगे इस आर्टिकल को डिस्कस करते वक्त। सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। गांधी जी और Lal bahadur shastri का जो बर्थडे है वो एक ही दिन है। 2 साल तक प्रधानमंत्री रहे Lal bahadur shastri 1964 से लेकर 1966 के बीच। जिस प्रोविंस से नेहरू आते हैं उसी प्रोविंस से आते हैं शास्त्री जी। वैसे देखो, शास्त्री जी से पहले नेहरू देश के प्रधानमंत्री रहे काफी सालों तक, और शास्त्री जी के बाद इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री रही काफी सालों तक। तो इन दोनों प्रधानमंत्रियों का जो कार्यकाल था वो लंबा था। इस वजह से शास्त्री जी का 2 साल का जो कार्यकाल था वो ओवरशैडोड हो गया। ओवरशैडो का मतलब ये है कि इनके छोटे कार्यकाल पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया मीडिया के द्वारा और एक्सपर्ट्स के द्वारा। शास्त्री जी ने अपने कार्यकाल के दौरान इश्यूज को कैसे टैकल किया, उन्होंने किस किन किन समस्याओं का समाधान किया, क्या चेंजेस वो लेके आए प्रशासन में, इन सब चीज़ों को ज़्यादा डिस्कस नहीं किया गया है मीडिया के द्वारा। अगर ब्रीफ में शास्त्री जी के बारे में हम डिस्कस करें, देखो सेकुलर का मतलब होता है शास्त्री, मतलब Lal bahadur shastri में ये शास्त्री जो नाम है इसका मतलब है सेकुलर। ये बैचलर डिग्री अवार्ड दिया गया था Lal bahadur shastri को विद्यापीठ के द्वारा। आज़ादी से पहले वो सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी के मेंबर बने। Servants of people society establish की गई थी लाला लाजपत राय के द्वारा। उसके बाद उन्होंने बैकवर्ड क्लासेस के अपलिफ्टमेंट के लिए काम स्टार्ट किया और वो प्रेसिडेंट बने इस सोसाइटी के। महात्मा गांधी से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस थे Lal bahadur shastri और उनसे इन्फ्लुएंस होके Lal bahadur shastri ने इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट को ज्वाइन किया 1920s में। शास्त्री जी ने हिस्सा लिया नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में, सोल्ट सत्याग्रह में, इंडिविजुअल सत्याग्रह में और भारत छोड़ो आंदोलन में। आज़ादी के बाद नेहरू की कैबिनेट में शामिल हुए शास्त्री। वो रेलवे मिनिस्टर बने 1951 से लेकर 1956 के बीच और उसके बाद होम मिनिस्टर भी बने कुछ समय के लिए। 9 जून 1964 को नेहरू की डेथ के बाद Lal bahadur shastri देश के प्राइम मिनिस्टर बने।
इसके बाद क्वेश्चन ये उठता है, आखिरकार क्यों ये कहा जाता है कि नेहरू की डेथ के बाद शास्त्री सबसे सूटेबल लीडर थे प्रधानमंत्री बनने के लिए। देखो, वो जनता के प्रति अपनी अकाउंटेबिलिटी समझते थे। दो बार ऐसा हुआ कि रेलवे एक्सीडेंट्स के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। देखो, आज के समय में कौन इस्तीफा देता है मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए? बहुत कम लीडर्स ऐसे हैं जो मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए अपने पद से त्यागपत्र दे देते हैं। तो ये आप एज ए एग्जाम्पल भी इस्तेमाल कर सकते हो एथिक्स में। उसके बाद देखो 1963 में छह कांग्रेस के लीडर्स ऐसे थे जिनको कहा गया था कि आप अपनी कैबिनेट की पोस्ट से त्यागपत्र दे दीजिए क्योंकि आपको पार्टी के लिए काम करना है। उनमें से एक थे शास्त्री जी। ऐसा डिसाइड किया गया था कामराज प्लान के तहत। खैर, ये पॉलिटिक्स की बात है। नेहरू की डेथ के बाद जब नेहरू का सक्सेसर चुनने की बारी आई थी तो सर्वसहमति बनी शास्त्री जी के नाम पर। उस समय देखो एक पोल भी कंडक्ट किया गया था Indian Institute of Public Opinion के द्वारा। इस पोल में ऑलमोस्ट हाफ जो वोट्स मिले वो Lal bahadur shastri को मिले। इसके बाद देखो आर्टिकल में यह कहा जाता है, जब शास्त्री प्रधानमंत्री बने तो उस समय काफी सारे फ्रंट्स पर वो चेंज लेके आए और शास्त्री जब प्रधानमंत्री बने थे वो काफी सारे चैलेंजेस का सामना भी कर रहे थे। पहले चैलेंजेस की बात करते हैं। ये देखो, जब वो प्रधानमंत्री बने थे तो उस समय लैंग्वेज संबंधित वायलेंस हो रहा था तमिलनाडु में, हिंदी का विरोध हो रहा था, उड़ीसा में यूथ प्रोटेस्ट कर रहे थे, केरला में प्रेसिडेंट रूल वापस आ चुका था, उत्तर प्रदेश में भी काफ़ी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी थी, पंजाब में पंजाबी सूबे की जो मांग थी वो जोर पकड़ रही थी और कश्मीर में भी इंस्टेबिलिटी थी। इसके साथ साथ इंडिया में फूड सिक्योरिटी की भी प्रॉब्लम थी। ये तो देखो सिर्फ हमने नेशनल लेवल पे चैलेंजेस की बात की, इंटरनेशनल लेवल पे काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस किए जा रहे थे Lal bahadur shastri के द्वारा। नॉन अलाइंड मूवमेंट जो थी वो फीकी पड़ चुकी थी। देखो हुआ क्या था, इंडिया वैसे नैम का लीडर था, बट 1962 के वार में नैम कंट्रीज ने इंडिया का साथ नहीं दिया, तो इंडिया को इससे काफ़ी धक्का पहुँचा था। 1964 के आसपास चाइना ने न्यूक्लियर टेस्टिंग कर ली थी, यानी न्यूक्लियर बॉम्ब हासिल कर लिया था। सोवियत लीडरशिप में भी बदलाव आया था। इसका फर्क देखो इसलिए पड़ता है क्योंकि इंडिया के यूएसएसआर के साथ रिलेशंस अच्छे थे, तो नए लीडर का आना यूएसएसआर में मतलब फिर से रिलेशनशिप को रिवाइव करना। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे इनकी इक्वेशन काफी अच्छी थी प्रधानमंत्री मोदी के साथ। तो अब इन्होंने जो इस्तीफा दिया है जापान के प्रधानमंत्री पद से, तो लीडर्स के द्वारा कहा जा रहा है, एक्सपर्ट्स के द्वारा कहा जा रहा है, ये इंडिया के लिए बड़ा लॉस है, क्योंकि शिंजो आबे इंडिया के साथ अच्छे रिलेशंस के पक्षधर थे। क्या उतने ही अगले प्रधानमंत्री होंगे, इस बात पर क्वेश्चन उठता है। उसी प्रकार से जब लीडरशिप में चेंज होता है ना, तो फिर से वैसा ही ट्रस्ट कायम करना उसमें थोड़ा समय लग सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, पाकिस्तान में भी नए लीडर आए थे, अयूब खान। इवन वियतनाम के मुद्दे पर इंडिया पे प्रेशर बढ़ रहा था कि वियतनाम के मुद्दे पर इंडिया यूएसए का साथ दे। इन सब चैलेंजेस के होने के बावजूद Lal bahadur shastri ने शुरुआत में फोकस किया नेबरहुड पर। श्रीलंका में तमिल माइनॉरिटीज को उनके अधिकारों से जो वंचित किया जा रहा था सिटीजनशिप राइट्स से, तो इस पर फोकस किया गया Lal bahadur shastri के द्वारा। तो पता लगता है कि उन्होंने नेबरहुड को काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी। और बाकी चैलेंजेस को कैसे टैकल किया गया Lal bahadur shastri के द्वारा, क्योंकि जैसा आपको पता है 1965 में वार भी हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच। देखो, शुरुआत में शास्त्री जी ने जो रण ऑफ कच्छ में डिस्प्यूट है, सर क्रीक का डिस्प्यूट, उस डिस्प्यूट को मीडिएशन की सहायता से सोल्व करने की कोशिश की। यूके ने मीडिएशन करवाया और फैसला मेजरली इंडिया के ही हक में आया है। बट इसके बावजूद जब पाकिस्तान ने युद्ध डिक्लेयर कर दिया इंडिया के अगेंस्ट, तो फिर Lal bahadur shastri, वैसे देखो कद काठी में Lal bahadur shastri काफी छोटे थे, लेकिन उन्होंने जो निर्णय लिए वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उन्होंने सेकंड फ्रंट खोलने के लिए मिलिट्री को अनुमति दे दी और उनके कुछ ऐसे डिसीजंस थे जिसकी वजह से हमारी मिलिट्री अच्छे ढंग से वार लड़ सकी पाकिस्तान के अगेंस्ट। पाकिस्तान को लगता यूँ था कि अभी भी इंडिया चाइना से युद्ध हारा है तो हम भी इंडिया को हरा देंगे, बट ऐसा हो नहीं पाया। और इसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं और उनमें से एक है डिसाइसिव लीडरशिप Lal bahadur shastri की। जब देखो पाकिस्तान के साथ वार खत्म हुआ तो उस समय काफी सारे दूसरे देश कोशिश कर रहे थे इंडिया और पाकिस्तान के बीच पीस इस्टेब्लिश की जाए। तो यूएसएसआर ने भी ऑफर दिया मीडिएशन का। इंडिया ने उस ऑफर को स्वीकार कर लिया। काफी सारी पाकिस्तान की जमीन हमारे पास थी, हमने पाकिस्तान का काफी एरिया कैप्चर कर लिया था, लेकिन यूएसएसआर गए इंडिया के प्रधानमंत्री और पाकिस्तान के लीडर अयूब खान, वहाँ पर ताशकंद में समझौता हुआ दोनों देशों के बीच और इंडिया ने जो जमीन कैप्चर की थी वो पाकिस्तान को लौटा दी, यानी स्टेटस को को रिस्टोर किया गया।
बट बाद में काफ़ी दुखद खबर सामने आई कि ताशकंद में ही इस समझौते के साइन करने के बाद शास्त्री जी की डेथ हो गई। इसके बाद पॉइंट आता है Lal bahadur shastri के टेन्योर की हाइलाइट्स क्या हैं। इससे पहले भी हमें एक एस्पेक्ट डिस्कस करना था, Lal bahadur shastri ने अपने टेन्योर के दौरान किन फ्रंट्स पे काम किया, किन फ्रंट्स पे चेंज आया। देखो, जब Lal bahadur shastri प्रधानमंत्री थे तो फूड की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी हमारे देश में, फूड सिक्योरिटी संबंधित क्राइसिस आ गए थे, तो एफसीआई का निर्माण किया गया, ग्रीन रेवोल्यूशन की नींव पड़ी। Lal bahadur shastri ने नारा दिया जय जवान जय किसान, वो नारा काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ, किसानों की भी उतनी ही इज्जत हुई और उसके बाद ग्रीन रेवोल्यूशन आया। आज हालात ये हैं, हम फूड सिक्योरिटी के मामले में सेल्फ सफिशिएंट हैं, बल्कि एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा होता है फूड ग्रेन्स का हमारे देश से। तो नींव रखी गई थी Lal bahadur shastri के द्वारा। देखो, Lal bahadur shastri से पहले नेहरू जो प्रधानमंत्री थे तो वो कैरिस्मेटिक लीडर थे। उसके बाद इंदिरा गांधी भी कैरिस्मेटिक लीडर थी, उनकी पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा बड़ी थी। बट शास्त्री ने अपने कार्यकाल के दौरान पर्सनैलिटी पर फोकस ना करके इंस्टीट्यूशंस पे फोकस किया, जो कि काफ़ी अच्छी बात होती है। डेमोक्रेसी में इंस्टीट्यूशंस पर फोकस करना जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट, इंडस्ट्री पर पहले ज़्यादा फोकस हुआ करता था, एग्रीकल्चर पर फोकस किया Lal bahadur shastri ने। A move from command to economy, इसका मतलब पता नहीं क्या है। देखो, कमांड इकोनॉमी का मतलब तो ये होता है जब स्टेट का इंटरफेरेंस काफी ज्यादा होता है इकोनॉमी में। इसका उल्टा आप कह सकते हो मार्केट इकोनॉमी। मार्केट इकोनॉमी वो इकोनॉमी होती है जिसमें मार्केट डोमिनेट करती है, सरकार का इंटरफेरेंस कम होता है। तो क्या राइटर ये बोलना चाहते हैं, शास्त्री जी ने शुरुआत कर दी थी इंडिया की इकोनॉमी को मार्केट इकोनॉमी तक ले जाने की दिशा में। बाद में तो जैसा आपको पता है उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे देश में एलपीजी रिफॉर्म्स आए और इंडिया मार्केट इकोनॉमी बन गया। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो जिस प्रकार से Lal bahadur shastri की डेथ हुई, डेथ से संबंधित जो कंस्पिरेसी थ्योरी थी उनको ज़्यादा तवज्जो मिली, बट होना यह चाहिए था कि Lal bahadur shastri जी के जीवन के जो लेसन्स हैं उन पर फोकस किया जाता। जैसे देखो, उन्होंने कास्ट सिस्टम के खिलाफ लड़ाई लड़ी, यंग एज से ही वो पेट्रियोटिक थे, सिंपल लिविंग में, साधारण लिविंग में वो विश्वास रखते थे, कंपैशनेट फॉरवर्ड थिंकिंग लीडर थे, ऑनेस्टी हमेशा उनकी बेस्ट पॉलिसी थी। ये उनके कुछ लाइफ लेसन्स हैं जिन पर ज़्यादा चर्चा होनी चाहिए थी। <coughs> सॉरी, बट ज़्यादा चर्चा हुई उनकी डेथ से संबंधित कंस्पायरेसी थ्योरीज के बारे में। कंक्लूजन में ये कहा जाता है Lal bahadur shastri बहुत ही हम्बल लीडर थे, प्रोविंस पॉलिटिक्स से निकल के आए नेशनल पॉलिटिक्स में, और उनका विश्वास था लोगों में, संविधान में, रिप्रेजेंटेशन में।
Lal Bahadur Shastri हमेशा मोडेस्ट रहे, पर्सनल प्रोबिटी में भी और पॉलिसी मेकिंग में भी, क्योंकि बहुत से लीडर देखो ऐसे होते हैं जिन्हें जिन्हें अपने पद का गरूर हो जाता है, लेकिन Lal bahadur shastri अपने पद में इतने ज़्यादा इंडल्ज नहीं हुए, इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा हम्बल थे। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.